C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पृष्ठ संख्या तेईस, पाठ तीन, संख्याओं का आनंद। इस पृष्ठ के दाएँ भाग में एक गिनलड़ी है। गिनलड़ी में पीले रंग के मोतियों पर 22 नंबर का कार्ड है। बाकी पाँच कार्ड रिक्त हैं और बाईं तरफ़ एक संख्या पट्टी है, जिस पर उनचास से लेकर सौ तक की संख्याएँ लिखी हैं। बावन संख्या पर एक तितली है। अट्ठावन पर गुलाबी रंग का फूल है। अड़सठ पर एक मेंढक है। अठहत्तर पर एक मधुमक्खी है। तिरासी संख्या पर लाल रंग का फूल है। अट्ठासी पर पीले रंग का फूल है और संख्या पचानवे पर एक गिलहरी बनी है। गिन लड़ी को समझिए और बताइए। क, गिन लड़ी में कितने मोती हैं? रिक्त स्थान। ख, गिन लड़ी पर कुछ ऐसे कार्ड लटके हैं जिन पर संख्याएँ नहीं लिखी हैं। इन कार्डों पर मोतियों की संख्या के अनुसार संख्याएँ लिखिए। ग, नीचे दी गई संख्याओं के अनुसार कार्ड बनाइए एवं गिन लड़ी में लटकाइए। अड़तीस, चवालीस, अट्ठावन, पैंसठ और अट्ठानवे।
संख्या पट्टी को समझिए और रिक्त स्थान भरिए। क। गुलाबी फूल पर पहुँचने के लिए तितली रिक्त स्थान कदम आगे की ओर चलती है। ख। लाल फूल पर पहुँचने के लिए मधुमक्खी रिक्त स्थान कदम आगे की ओर एवं पीले फूल तक पहुँचने के लिए मधुमक्खी रिक्त स्थान कदम आगे की ओर चलती है। ग। गिलहरी दो कदम पीछे की ओर कूदती है, फिर पाँच कदम आगे की ओर कूदती है एवं अंत में तीन कदम पीछे की ओर कूदकर संख्या रिक्त स्थान पर पहुँचती है। घ। मेंढक दो कदम आगे की ओर कूदता है, फिर सात कदम पीछे की ओर कूदता है एवं फिर तीन कदम पीछे की ओर कूदकर रिक्त स्थान संख्या पर पहुँचता है।
पृष्ठ संख्या चौबीस। आओ खेलें। मेरी संख्या बताइए। एक बच्चा कोई एक संख्या सोचता है एवं दूसरे बच्चों को इस संख्या का पता लगाना है। बच्चे इस खेल में ऐसे प्रश्न पूछ सकते हैं जिनका उत्तर केवल हाँ या नहीं में हो, जैसे, क्या ये पचास से अधिक है? क्या इस संख्या के दोनों अंक एक जैसे हैं? वो अनुमान लगाने के लिए अधिकतम दस प्रश्न पूछ सकते हैं।
यहाँ पर एक चित्र है जिसमें तीन बच्चे हैं, जिनमें दो लड़के और एक लड़की हैं। ये आपस में संख्या के बारे में सोच रहे हैं। लड़की ने सोचा,
तीस। लड़के ने कहा।
क्या ये संख्या 40 से अधिक है? क्या इसमें कोई शून्य है?
दूसरे लड़के ने कहा,
क्या ये 20 से कम है?
मेरा स्थान बताइए। तीन चींटियाँ संख्या रेखा पर बैठी हैं। इन चींटियों के स्थान हेतु संख्याएँ लिखिए। यहाँ पृष्ठ नंबर 24 पर एक संख्या रेखा दी गई है। इस संख्या रेखा के पहले सिरे पर 20 अंक लिखा हुआ है और दूसरे सिरे पर 80 अंक लिखा हुआ है। संख्या रेखा के ऊपर काली, लाल और भूरे रंग की चींटियाँ बैठी हुई हैं। काली चींटी संख्या पर बैठी है, रिक्त स्थान। लाल चींटी संख्या पर बैठी है, रिक्त स्थान। भूरी चींटी संख्या पर बैठी है, रिक्त स्थान। संख्या पैंसठ पर एक चींटी बनाइए, रिक्त स्थान। संख्या उन्यासी पर एक चीनी का दाना बनाइए, रिक्त स्थान।
पृष्ठ संख्या 25। यहाँ पर मेंढक के कूदने के पैटर्न को दो अंकों के अंतर पर तीर के निशान द्वारा दर्शाया गया है। जंपी मेंढक कैसे कूद रहा है? क्या इसमें कोई पैटर्न है? यहाँ पर एक संख्या रेखा है। इस रेखा के एक सिरे पर जंपी मेंढक बैठा है। यहाँ पर एक से लेकर 20 तक की संख्याएँ लिखी हैं। दूसरी संख्या रेखा पर मेंढक के कूदने के पैटर्न को तीन अंकों के अंतर पर तीर के निशान द्वारा दर्शाया गया है। यहाँ पर भी एक संख्या रेखा पर एक से 20 तक की संख्याएँ लिखी हैं और मेंढक एक सिरे पर बैठा है। इन पैटर्न्स को पूरा कीजिए। यहाँ पर एक और संख्या रेखा है जिस पर एक से 20 तक की संख्याएँ अंकित हैं। संख्या एक पर मेंढक बैठा है और यहाँ पर मेंढक के कूदने के पैटर्न को चार अंकों के अंतर पर तीर के निशान द्वारा दर्शाया गया है। क, एक, चार, सात। रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। अब आप इस संख्या पैटर्न को आगे बढ़ाइए। यहाँ पर एक और संख्या रेखा है जिस पर 40 से लेकर 75 तक के अंक लिखे हैं। यहाँ पर एक मेंढक 40 अंक पर बैठा है और मेंढक के कूदने के पैटर्न को यहाँ पर पाँच अंकों के अंतर पर तीर के निशान द्वारा दर्शाया गया है। ख, चालीस, पैंतालीस, पचास। रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। अब आप इस संख्या पैटर्न को पूरा करते हुए इन रिक्त स्थानों को भरिए। एक अन्य संख्या रेखा पर 50 से लेकर 90 तक की संख्याएँ लिखी हैं और मेंढक को 50 संख्या पर बैठा दर्शाया गया है। यहाँ पर मेंढक के कूदने के पैटर्न को 10 अंकों के अंतर पर तीर के निशान द्वारा दर्शाया गया है। ग, 50, 60, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। अब आप इन रिक्त स्थानों में इस पैटर्न को स्वयं पूरा करें।
बच्चों को अपनी संख्या रेखा ज़मीन पर बनाने को कहें। अब बच्चों को कुछ प्रश्नों के आधार पर संख्या पर कूदने को कहें। जैसे, अगर आप दो की कूद करते हो तो आप कौन-कौन सी संख्याओं पर कूदोगे?
पृष्ठ संख्या 26।
आओ करें। यहाँ पृष्ठ संख्या 26 पर एक संख्या पट्टी दी गई है, जिसमें एक से लेकर सौ तक के अंक दिए गए हैं। आओ करें। संख्या चार्ट पर एक एक संख्या छोड़ते हुए संख्याओं पर गोला बनाइए। दो की कूद। अब चार चार संख्याएँ छोड़ते हुए संख्या चार्ट में दी गई संख्याओं पर त्रिभुज बनाइए। पाँच की कूद। ऐसी संख्याएँ कौन सी हैं जो दो एवं पाँच की कूद में आती हैं? रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। संख्या चार्ट की सहायता से ऐसी संख्याएँ लिखिए जो तीन एवं पाँच की कूद में आती हैं। रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। ऐसी संख्याएँ कौन सी हैं जो पाँच एवं सात की कूद में आती हैं? रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। यहाँ पृष्ठ संख्या 26 पर एक संख्या चार्ट दिया गया है, जिसमें एक से लेकर सौ तक की संख्याएँ अंकित हैं। यहाँ संख्या दो, चार, छह पर गोला बना हुआ है, पाँच, दस और पंद्रह पर त्रिभुज बना हुआ है।
कूदिए एवं संख्या का पता लगाइए। भूमि पर संख्या रेखा बनाइए और उस पर कूदिए। क, यदि आप संख्या 10 पर हैं एवं 10-10 कदम कूदते हैं तो क्या आप 100 पर कूदेंगे? रिक्त स्थान। ख, यदि आप संख्या पाँच पर हैं एवं पाँच पाँच कदम कूदते हैं तो क्या आप संख्या चालीस पर कूदेंगे? रिक्त स्थान। ग। यदि आप संख्या शून्य पर हैं एवं पाँच पाँच कदम कूदते हैं तो क्या आप संख्या पचपन पर कूदेंगे? रिक्त स्थान। घ। यदि आप संख्या चार पर हैं एवं दो दो कदम कूदते हैं तो क्या आप संख्या सत्रह पर कूदेंगे? रिक्त स्थान। अंग। यदि आप संख्या तेरह पर हैं एवं तीन तीन कदम कूदते हैं तो क्या आप संख्या चौबीस पर कूदेंगे? रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या सत्ताईस।
आइए पीछे की ओर कूदें। दिए गए पैटर्न्स को पूरा कीजिए। यहाँ पृष्ठ संख्या 27 पर एक संख्या रेखा दी गई है, जिसमें शून्य से दस अंक दिए गए हैं। दस अंक पर एक मेंढक बैठा हुआ है, जिसके कूदने से एक अंक के अंतर का पैटर्न बनता है। दस से लेकर सात अंक तक आपके लिए हल कर दिए गए हैं। बाकी के अंकों को आपको स्वयं हल करना है। दस से ठीक पहले क्या आता है? नौ से ठीक पहले क्या आता है? दस, नौ, आठ, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। इसके बाद यहाँ पर एक संख्या रेखा दी गई है, जिसमें पाँच से लेकर चालीस तक अंक दिए हुए हैं। चालीस अंक पर एक मेंढक बैठा हुआ है, जिसके कूदने पर तीन, जिसके कूदने पर तीन अंक के अंतर का पैटर्न बनता है। चालीस से लेकर पैंतीस तक के अंकों का अंतर आपके लिए हल कर दिया गया है। बाकी के अंकों को आपको स्वयं हल करना है। क, चालीस, सैंतीस, चौंतीस, रिक्त स्थान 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 रिक्त स्थान। अगली संख्या रेखा पर 35 से लेकर 70 तक अंक दिए गए हैं। 70 अंक पर एक मेंढक बैठा हुआ है, जिसके कूदने से पाँच अंक के अंतर का पैटर्न बनता है। बाकी के अंकों को आपको स्वयं हल करना है। ख, सत्तर, पैंसठ, साठ। रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। अगली संख्या रेखा पर साठ से लेकर सौ तक अंक दिए गए हैं। इसमें सौ अंक पर एक मेंढक बैठा हुआ है, जिसके कूदने पर दस अंक के अंतर का पैटर्न बनता है। बाकी के अंतर को आपको स्वयं हल करना है। ग, सौ, नब्बे, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान।
अगली संख्या रेखा पर 40 से लेकर 100 तक अंक दिए गए हैं। इसमें 100 अंक पर एक मेंढक बैठा हुआ है, जिसके कूदने पर 20 अंक के अंतर का पैटर्न बनता है। बाकी के अंकों को आपको स्वयं हल करना है। घ, सौ, अस्सी, रिक्त स्थान रिक्त स्थान। क्या ये पैटर्न सही है? अगर नहीं तो सही कीजिए और आगे के रिक्त स्थानों में सही संख्या भरिए। सौ, नब्बे, अस्सी, सत्तर, साठ, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान।
पृष्ठ संख्या 28 चर्चा करें। क। रिजवान 20 से आगे की संख्याएँ गिन रहा है। क्या वो संख्या 19 बोलेगा? क्या आप बता सकते हैं क्यों? ख। छवि 10 से आगे की संख्याएँ दो दो छोड़कर गिन रही है। क्या वो संख्या 43 बोलेगी? क्या बता सकते हैं क्यों? ग। माला 20 से पीछे की संख्याओं को गिन रही है। वो शून्य तक पहुँचने के लिए कितनी बार गिनती बोलेगी? क्या आप बता सकते हैं क्यों? घ। विराज 20 से दो दो संख्याओं को छोड़कर उल्टी गिनती करने जा रहा है। शून्य तक पहुँचने में उसे कितने कदम लगेंगे? क्या आप बता सकते हैं क्यों?
संख्या चार्ट में पैटर्न। यहाँ पृष्ठ संख्या 28 पर एक संख्या चार्ट दिया गया है, जिसमें एक से लेकर सौ तक संख्याएँ दी गई हैं। संख्या एक, बारह, तेईस, चौंतीस, पैंतालीस, छप्पन, सड़सठ, अठहत्तर, नवासी और सौ को हरे रंग से रंगा गया है। बाकी की संख्याएँ सफ़ेद हैं।
पृष्ठ संख्या 29 संख्या चार्ट के अनुसार रिक्त स्थान भरिए। क। रिक्त स्थान 10 से ठीक पहले आता है। ख। रिक्त स्थान 20 से ठीक पहले आता है। ग। रिक्त स्थान 30 से ठीक पहले आता है। और घ। रिक्त स्थान 40 से ठीक पहले आता है। क्या इनमें कोई पैटर्न है? यदि हाँ, तो उसे संख्या चार्ट पर रेखांकित कीजिए। पता कीजिए कि यह पैटर्न आगे की संख्याओं में है या नहीं। अगर हाँ, तो पैटर्न लिखिए। रिक्त स्थान, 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 रिक्त स्थान। हरे रंग की संख्याओं को समझते हुए रिक्त स्थानों को भरिए।
एक, बारह, तेईस, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। इसमें आपको कौन सा पैटर्न मिला?
लक्षण्या ने एक संख्या खिड़की बनाई है एवं उसे संख्या चार्ट पर चित्र के अनुसार रखा है। यहाँ पर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पृष्ठ संख्या 29 पर एक संख्या चार्ट दिया गया है, जिसमें एक से लेकर सौ तक संख्याएँ दी गई हैं। इस संख्या चार्ट में एक संख्या खिड़की बनी हुई है, जिसमें लिखा है दस कम, एक कम, एक अधिक, दस अधिक और बीच में लिखा है अट्ठाईस। क, अगर संख्या खिड़की के बीच में अट्ठाईस लिखा है तो इसके ऊपर वाले खाने में संख्या लिखी हुई है रिक्त स्थान। ख, इसके नीचे वाले खाने में संख्या लिखी हुई है रिक्त स्थान। ग, इसके दाईं ओर के खाने में संख्या लिखी हुई है रिक्त स्थान। घ, इसके बाईं ओर के खाने में संख्या लिखी हुई है रिक्त स्थान।
पृष्ठ संख्या तीस, अंगा। अब इसे अन्य संख्याओं के साथ कीजिए। यहाँ पर ब्लॉक के तीन समूह हैं। प्रत्येक समूह के एक ब्लॉक में हरे रंग से तीन संख्याएँ लिखी हैं। प्रत्येक बॉक्स के बीच वाले भाग को हरे रंग से रंगा गया है, जिस पर संख्या लिखी है तिरपन, छब्बीस और चौहत्तर। च, छूटी हुई संख्याओं को पहेली में भरिए। यहाँ पर भी नौ अलग-अलग ब्लॉक्स के समूह हैं। प्रत्येक समूह के एक ब्लॉक को हरे रंग से रंगा गया है और उन पर ये संख्याएँ लिखी हैं। आठ, सत्तावन, छियालीस, उनहत्तर, सोलह, बत्तीस, पैंसठ, तीस और पचपन। अब आप इन छूटे हुए ब्लॉक्स में उचित संख्याओं को भरिए। पृष्ठ संख्या इकतीस।
पैटर्न्स की खोज। पता कीजिए यहाँ दी गई आकृति में ब्लॉकों की संख्या कैसे बढ़ रही है और इसे आगे बढ़ाइए। क, यहाँ अलग-अलग ब्लॉक्स दिए गए हैं। दिए गए ब्लॉकों की संख्या है एक, तीन और छह। इनके सामने दो रिक्त स्थान दिए गए हैं। ख, यहाँ पर दिए गए ब्लॉकों की संख्या है एक, चार और नौ। इनके सामने भी दो रिक्त स्थान दिए गए हैं।
ग। यहाँ दिए गए ब्लॉकों की संख्या है पाँच, आठ। यहाँ पर भी दो रिक्त स्थान दिए गए हैं। आओ बिंगो खेलें। बिंगो खेलने के लिए तीन गुणा चार की एक ग्रिड बनाइए। यहाँ पर एक छोटी सी तीन गुणा चार की एक ग्रिड दी गई है। ग्रिड के खाने में दो से बारह तक की कोई भी संख्या लिखिए। एक संख्या दो या दो से अधिक बार भी लिखी जा सकती है। एक बच्चा दो पासे एक साथ फेंकेगा और दोनों पासों के बिंदुओं को जोड़ते हुए संख्या बोलेगा। अन्य बच्चे ग्रिड में उस संख्या पर गलत का निशान लगाएँगे। इस प्रकार खेल तब तक चलता रहेगा जब तक कोई बच्चा सभी संख्याओं पर गलत का चिन्ह लगाकर बिंगो नहीं बोलता है।
बच्चों को ग्रिड पर संख्याएँ लिखने के लिए अपनी कार्यनीति बनाने के लिए प्रेरित कीजिए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और शालिनी सिंह, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार और विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुमलता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.